नमस्ते डियर व्यूअर्स, तो आज के इस वीडियो में हम लोग लॉजिकल एक्सप्रेशंस को realise करेंगे बेसिक Logic gates के हेल्प से। अब हमने पिछले वीडियोस में देखा था कि there are seven types of logic gates. Out of those seven types we have three basic gates, AND gate, NOT gate and OR gate. इन्हीं तीनों के हेल्प से हम लोग आगे जो भी लॉजिकल एक्सप्रेशंस लेंगे उसे realise करेंगे, ऐसा कहें इंप्लीमेंट करेंगे Logic gates के हेल्प से। तो हम लोगों ने आज यहाँ पर दो एक्सप्रेशंस लिए हैं, एक है y is equal to a dot b plus c, मतलब a and b और c, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन क्या है, y is equal to bracket a और b bracket close and c। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एंड ऑपरेशन है। सबसे पहले में एंड ऑपरेशन के साथ साथ लॉजिकल और ऑपरेशन है और दूसरे में और ऑपरेशन के साथ लॉजिकल एंड ऑपरेशन है। तो चलिए सबसे पहले जो क्वेश्चन है हमारा उससे पहले इंप्लीमेंट करते हैं Logic gates के हेल्प से। देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो क्या है, y is equal to a dot b plus c। अब देखिए a डॉट b, ठीक है, एंड c, यहाँ पर थ्री वेरिएबल्स है, मतलब थ्री इनपुट्स होंगे। तो चलिए पहले थ्री इनपुट्स ले लेते हैं, वन टू और ये रहा थ्री। तो ये क्या हो गया, a, एक ये b और ये c, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर a डॉट बी है, मतलब a और b के बीच क्या है, एंड ऑपरेशन हो रहा है, ठीक है, मल्टीप्लीकेशन हो रहा है। तो यहाँ पर एक AND gate लेना होगा हमें जो कुछ ऐसा दिखेगा, ये रहा AND gate. अब देखिए यहाँ पर जो आउटपुट हमें मिलेगा वो क्या होगा, a डॉट बी, ठीक है। अब देखिए ये c है, यहां से c को कुछ ऐसे सीधे आगे लेकर के जाएंगे यहां तक। अब देखिए यहां से हमें क्या करना होगा, एक OR gate कनेक्ट करना होगा, क्योंकि क्या है a dot b plus c है, मतलब यहां पर और ऑपरेशन हो रहा है। तो यहां पर एक OR gate कनेक्ट कर दीजिए कुछ ऐसे, ये कुछ ऐसे एक OR gate कनेक्ट कर दिया हमने। अब देखिए एक इनपुट क्या है इसका, a डॉट बी है, और दूसरा इनपुट क्या है इसका, प्लस सी, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं y का वैल्यू हमें क्या मिल रहा है, y is equal to a dot b plus c, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, इंप्लीमेंट करते हैं कोई भी लॉजिकल एक्सप्रेशन को, इसी तरीके से इंप्लीमेंट किया जाता है। अब चलिए नंबर टू वाले को देखते हैं। नंबर टू, नंबर टू वाले में क्या है, a plus b dot c है, मतलब है कि यहाँ पर भी थ्री इनपुट्स हैं, थ्री इनपुट वेरिएबल्स है ए बी और सी, और यहाँ पर सबसे पहले और ऑपरेशन है, उसके बाद फिर एंड ऑपरेशन है। तो सबसे पहले ए बी और सी, ये तीन वेरिएबल्स हैं हमारे पास, ठीक है, ए बी और सी। अब देखिए ए और बी ये दोनों रिलेटेड है कैसे, OR gate के हब से, मतलब और ऑपरेशन हो रहा है दोनों के बीच। तो ये दो इनपुट्स और ये रहा एक OR gate, कुछ ऐसे ये OR gate.
तो यहाँ पर जो आउटपुट हमें मिलेगा वो क्या होगा, ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी यहाँ पर आउटपुट मिलेगा। और यहाँ पर थोड़ा सा इसे ऊपर कर लेते हैं, यहाँ से जब ये सीधे जाएगा कुछ ऐसे यहाँ तक, तो आगे जो हमें, अब देखिए यहाँ पर क्या है, A plus B dot C, मतलब A plus B and C, तो आगे जो हमें realise करना है वो हम AND gate के हेल्प से realise करेंगे। ये रहा AND gate, और यहाँ पर जो आउटपुट आपको मिलेगा, यहाँ पर ये आउटपुट होगा y is equal to A plus B. आप देख पा रहे हैं कि ये a प्लस बी एक इनपुट है और एक इनपुट c है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डॉट सी। तो इस तरीके से हम लोग जो लॉजिकल एक्सप्रेशंस होता है उसे realise करते हैं। तो ये हमारा सबसे पहला क्वेश्चन था और ये बहुत ईजी है। आगे हम लोग और भी डिफिकल्ट टाइप्स का क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। अब ऐसा नहीं है कि हमारे पास सिर्फ इसी तरह का सिंप्लीफाइड लॉजिकल एक्सप्रेशंस होता है, कहीं कहीं पर ऐसा भी होता है कि लॉजिकल एक्सप्रेशंस हमारे पास गिवन है, पहले हमें उसे सिंप्लीफाई करना होगा, उसके बाद फिर हम, हम उसे basic gates के हेल्प से realise करते हैं। और कहीं कहीं पर ऐसा भी होता है कि आपके पास ये जो आप देख रहे हैं Logic Diagram, ये डायग्राम आपके पास गिवन होगा, बस आ-, अंतर ये होगा कि आपके पास ये आउटपुट गिवन नहीं होगा। आपको ये Logic Diagram देख के बताना है कि यहाँ पर आपको आउटपुट क्या मिलेगा, मतलब सिंपल सा बात है, logic expression ऑब्टेन करना। तो इस तरह के सारे क्वेश्चंस पर हम लोग आगे अपने वीडियोस में बात करेंगे। तो आशा है आपको ये समझ में आ रहा होगा कि कैसे हम लोग किसी भी logic expression को basic gates के हेल्प से realise कर सकते हैं। तो चलिए आगे मिलेंगे आपसे अपने अगले वीडियो में, जहां पर हम लोग सेम टॉपिक रखेंगे और कुछ और Problems को लेंगे।